मुंबई कॉंग्रेस के उपाध्यक्ष डॉक्टर अजंता यादव ने हमसे बात्चीत करते हुए कांधिविली पूर्वा कूरली रोड पर बरसो पुरानी ट्राफिक की समस्या पे जताया खेद। अजंता यादव ने मौजूदा सांसत विधायक और नगर सेवकों को तोकते हुए कहा कि इनके वादा खिलाफी के चलते आज दफ्तर व्यवसाई और स्कूली बच्चों को बड़ी यातना जहेलनी पड़ती है और अकूरली रोल पर ट्राफिक के चलते अक्सिडेंट में कई निर्दोष जाने भी जा चुकी है मैं आपको यह बताना चाहूंगे कानेवली इस्ट की सबसे बड़ी समस्या ट्राफिक है ट्राफिक कंजेशन इतनी जादा है कि लोग अपने जगहों पे याँ अपने काम पे आपने स्कूल यां कॉलिजिस में जो बच्चे जो यांग पहुआर्ण जाता है ठेनन समय पहुंचनी जाने नहीं पाते हैं श्यांसमेर उनको होती है और जो महेला थाज जो महिले अपने जॉब्स के लिए सोचेट गेर ढाट। सन जाने में बड़ी समचा है कि मेडिकल फिल में जो पिल्टक्तर् जो टोक्प्तिस पारिषें कि हमारे पास दुर्भागया कि यह बात है कांदुविली लिस्क में कि हमारा अप्रोच रोड स्टेशन की तरफ सर्फ एक है वह है अकुली रोड और उस अकुली रोड पे इतनी ट्राफिक जाम होती है कि रस्ते भी छोटे हैं आजू-बाजू पार्किंग लगी हुई रहती है तो यह जो समस्या है यह हमारे जो स्थाने कामदार है यह आमदार तो जीते आए बड़ी-बड़ी बाते की उन्होंने बड़े-बड़े वादे रखे लेकिन किस कोई भी काम नहीं हो पाया है उन्होंने इस पूरे ट्राफिक को ट्राफिक कंजेशन को कम करने के लिए ज एक अपुटल रोड बंग ची उन फॉरच यह गड़ा है वह बाकी जगह पर जो भाग जो पनने वाले और जो अब चानिक्थिविटी बंग यह नहीं बन चुकी यह लेकिन अमारे कांडुली अफ्वे काम नहीं हुआ है वह तेखते हो कि वह बॉतल नेक है जैसे ट्राफिक म करने के लिए मुझे पैदा या भाग के जाना पड़ता है तो यह समस्या बहुत सिवियर है और इसमें मैं तो यह कहूंगी कि जो हमारे स्थाने कामदार है अतिल बातर कर जी और जो जो बाजब सरकार है जो बड़े-बड़े सपने दिखाई हैं लोगों को कि हम यह करेंगे करेंगे लेकिन इसमें तोटली उनकी सपने लोगों को दिखा कि उन्होंने लोगों को बिल्कुल एक गलत जगह पहुचा दिया बहुत तकलीफ में डाल दिया है खाथर महिलाओं पे इतनी स्ट्रेस हो जाती है लोग जब बिमार होती है महिला यह जब एक काडिया पहुचाने के लिए अगर निकालते है तो वह भी हम सक्सेस नहीं होते पेशन की जान रास्ते में चली जाती है अभी कई फायर लग जाती है तो फायर ब्रिगेट को आने के लिए इतना समय लग जाता है जो जहां पे फायर लगी है वहां पे लोगों का नुकसान भी हो जा तो इसकी पूरी जवाबदारी प्रशासन की है, भाजब सरकार की है, जो दस साल से जूटे वादे की है, इनने कांदुवली के रहवासियों के साथ, तोटल फेलियर है, और इनके जाने का समय आ चुका है, जनता इनको सबक सिखाएगी, जो जूट उनने का है, जब अपने न जो ने कामें। खाएगी, चैनल को सबकस्टाप ने काम थाएगी, जो जब आपटी कमिशनर का मेणी कार्वेशन परेटे कमिशनर के समय लिजा। पलीस भी बाती जो एपने चैनल की है, जो आपको सबक्साइब रहर तो रहरा हम को के रहरा है कि एक्ट एक्सेड चाहिए जिसका काम मैंने 2012 से शुरू किया, 2014-2015 में मैंने वो रोड लोगों के लिए महेंद्र महेंद्र कमपनी से BMC को हैंड़वर दिलवाया, जो अभी भी वहां पे मौझूद है, उसका फंड हम लेकिया है, 2017 से पहले हमने वहां पे एक नाला आता था, मेजर नाला को कवर करके, हमन वहां सिंग्स्टेट में फॉरस्स था, उसको भी हमने डिलीट करवाया, प्राइवेट प्रॉपर्टी कार्ट से इस तरह और आगे उसके आगे शापुजी पालन ने अपनी फ्रांजिट कैप मनाई ती अडिशनल सीपी ऑफिस के सामने ठापुर विलेज में, उसको हमने प्राइवेट प्राइवेट ने इस तरह उसके सारे काम उमने की ए और रोड हमने तयार है लेकिन जब मेरा थाखम हुआ है तो जो पीएपीज देने के मसले में बाजब संकार में, बाजब के आमदाल में ने दूब गैज और लोक और परेशानी में प्रूब गया और तकल सिक्स्टी फीट पर सीसी रोड बनाया, इंडर्नल रोड के पूरे नूतनी करन के लेकिन उसके बाद कोई भी एक रोड नहीं हुआ है तो ये बाजब संकार की जो जुमलेबादी है ये अब और चलेगी नहीं और जनता उनको अपना सबग सुरूद सिखाईगी